इस वीडियो में हम साइंस एंड टेक के कुछ MCQ'S डिस्कस करेंगे जो हमारी परीक्षा की तैयारी में महत्वपूर्ण होंगे। साथ ही इसके डिटेल डिस्क्रिप्शन में हम सारे एस्पेक्ट्स को देखेंगे ताकि अगर परीक्षा में इस सेक्शन से या इस टॉपिक से कोई सवाल बने तो हम वह सही सही अटेम्प्ट कर पाए। तो चलिए शुरू करते हैं। आज का हमारा पहला प्रश्न है, नवीकरणीय ऊर्जा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन स्टेटमेंट है और आपको बताना है कि इनमें से कौन से सही है। तो पहला स्टेटमेंट है, वर्तमान में दुनिया के सबसे बड़े जमीन आधारित सौर संयंत्र और दुनिया के सबसे बड़े छत आधारित सौर संयंत्र दोनों ही भारत में है। Then दूसरा स्टेटमेंट है, पवन ऊर्जा स्थापित क्षमता के मामले में भारत चीन, अमेरिका और जर्मनी के बाद चौथा स्थान हासिल कर लिया है। Then तीसरा स्टेटमेंट है, ईस्टर्न एंड यंग द्वारा वर्ष 2017 में जारी अक्षय ऊर्जा देश आकर्षण सूचकांक में भारत का स्थान दूसरा है। आपको इनमें से बताना है कि कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए केवल एक और दो सही है, ऑप्शन बी है केवल दो सही है, ऑप्शन तीन है एक और तीन, और ऑप्शन जो डी है उसमें कहा गया कि एक दो तीन तीनों ही स्टेटमेंट सही है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन डी, मतलब ये तीनों ही स्टेटमेंट, स्टेटमेंट वन टू और थ्री तीनों ही स्टेटमेंट सही है। तो चलिए इससे जुड़े हुए कुछ और पॉइंट्स देख लेते हैं। तो वर्तमान में दुनिया के सबसे बड़े जामी जमीन आधारित सौर संयंत्र और दुनिया के सबसे बड़े छत आधारित सौर संयंत्र, जो रूट रूफ टॉप संयंत्र होते हैं वो दोनों ही भारत में है। इसके अलावा पवन ऊर्जा क्षमता के मोर्चे पर भारत ने ब्रिटेन, कनाडा और फ्रांस जैसे देशों को पीछे छोड़कर पवन ऊर्जा स्थापित क्षमता के मामले में चीन, अमेरिका और जर्मनी के बाद अब चौथा स्थान हासिल कर लिया है। वहीं ईस्टर्न एंड यंग द्वारा 2017 में एक इंडेक्स, एक सूचकांक जारी किया गया था जिसका नाम था अक्षय ऊर्जा देश आकर्षक सूचकांक। इसमें चीन का फर्स्ट रैंक है और चीन के बाद हमारा सेकेंड रैंक है और हमारे बाद अमेरिका का थर्ड रैंक है। तो चलिए अब अगले सवाल की ओर बढ़ते हैं और दूसरा प्रश्न देख लेते हैं। तो वर्ष 2017 में संपन्न आठवीं विश्व नवीकरणीय ऊर्जा प्रौद्योगिकी कॉन्फ्रेंस, इस कॉन्फ्रेंस के संदर्भ में तीन स्टेटमेंट दिए गए हैं एंड then आपको बताना है कि इसमें से कौन से सही है। तो इसका पहला स्टेटमेंट है कि यह कॉन्फ्रेंस भारत के हैदराबाद में संपन्न हुआ था। Then दूसरा स्टेटमेंट है, इस वार्षिक सम्मेलन की परिकल्पना और योजना 2022 तक सबके लिए ऊर्जा स्वतंत्रता और बिजली प्राप्त करने के भारत के विजन के पृष्ठभूमि में तैयार की गई है। Then तीसरा स्टेटमेंट है, इस कॉन्फ्रेंस में थ्री डी के विषय में चर्चा हुई है। तो यहाँ पर जो सही आंसर है वह है ऑप्शन बी।
तो ऑप्शन बी मतलब दो और तीन जो स्टेटमेंट है वो सही है और जो पहला स्टेटमेंट है वह गलत है कि मतलब ये जो कॉन्फ्रेंस है वो हैदराबाद में नहीं संपन्न हुई थी। तो कहाँ संपन्न हुई थी, चलिए इसके डिस्क्रिप्शन में देख लेते हैं। तो ये जो आठवीं नवीकरणीय ऊर्जा कॉन्फ्रेंस है वह दिल्ली में संपन्न हुई थी, ना कि हैदराबाद में। इसलिए जो ऑप्शन एक गलत है और जो सही आंसर है वह दो और तीन है। इसके अलावा इस वार्षिक सम्मेलन की परिकल्पना और योजना 2022 तक सबके लिए ऊर्जा स्वतंत्रता और बिजली प्राप्त करने के भारत के विजन की पृष्ठभूमि में तैयार की गई है। अतः कथन जो दो है वह सही है। साथ ही यह भी ध्यान रखना है कि यह सम्मेलन स्वच्छ, विश्वसनीय और किफायती ऊर्जा आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए नवीन हरित प्रौद्योगिकी पर ध्यान केंद्रित करता है। केंद्रीय विद्युत, कोयला, नवीकरणीय ऊर्जा और खान राज्य मंत्री श्री पीयूष गोयल ने इस कॉन्फ्रेंस में थ्री डी के विषय में भी चर्चा की, जिस पर विश्व को अपनी ऊर्जा केंद्रित करने की जरूरत है। ये थ्री डी क्या है? तो थ्री डी है ऊर्जा के क्षेत्र के डी, डीकार्बनाइजेशन का साझा लक्ष्य, ऊर्जा के क्षेत्र का और अधिक विकेंद्रीकरण, डिसेंट्रलाइजेशन करना और इस पर विचार करना और ऊर्जा के क्षेत्र में अधिक से अधिक डिजिटलीकरण करना। तो ये तीन डी है। चलिए दिन आज का तीसरा सवाल देख लेते हैं। परमाणु ऊर्जा और रिएक्टर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तीन स्टेटमेंट है परमाणु ऊर्जा और रिएक्टर के संदर्भ में, आपको बताना है कौन सा सही है। पहला स्टेटमेंट है, भारतीय नाभिकीय विद्युत उत्पादन कार्यक्रम के अंतर्गत तीन चरणीय कार्यक्रम का समावेश है। दूसरा स्टेटमेंट है, पी एच डब्ल्यू आर में मंदक और प्राथमिक शीतलक के रूप में उच्च शुद्धता वाले भारी जल का प्रयोग किया जाता है। Then तीसरा स्टेटमेंट है, इस देश के संपूर्ण परमाणु विद्युत कार्यक्रम हेतु नाभिकीय ईंधन के समावेश और महत्वपूर्ण संरचनात्मक घटनाओं के निर्माण हेतु नाभिकीय ईंधन सम्मिश्रण की स्थापना हैदराबाद में सत्तर के दशक में प्रारंभ हुई थी। आपको बताना है कि इन तीनों स्टेटमेंट में से कौन सा सही है। तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है केवल एक और दो, ऑप्शन बी है दो और तीन, ऑप्शन सी है केवल तीन और ऑप्शन डी है एक दो तीन, तीनों स्टेटमेंट सही है। तो इसका जो सही आंसर है वह है ऑप्शन डी, मतलब ये जो तीनों स्टेटमेंट है और इसमें जो बातें कही गई हैं वह सही है। तो चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। तो भारतीय नाभिकीय विद्युत उत्पादन कार्यक्रम के अंतर्गत तीन चरणीय कार्यक्रम का समावेश है। इसके अंतर्गत प्रथम चरण में दाबित भारी पानी रिएक्टर मतलब प्रेशराइज हैवी वाटर रिएक्टर, द्वितीय चरण में तीव्र प्रजनन रिएक्टर मतलब फास्ट ब्रीडिंग रिएक्टर और तीसरे चरण में प्रजनन रिएक्टर को रखा गया है।
इसमें से प्रथम चरण में पीएसडब्ल्यूआर में मंदक और प्राथमिक प्राथमिक शीतलक के रूप में काम करने वाले उच्च शुद्धता वाले हैवी वाटर का प्रयोग किया जाता है। देश के संपूर्ण परमाणु विद्युत कार्यक्रम हेतु नाभिकीय ईंधन के समावेश और महत्वपूर्ण संरचनात्मक घटकों के निर्माण हेतु नाभिकीय ईंधन सम्मिश्र की स्थापना 1971 में हैदराबाद में की गई थी। 70 के दशक के प्रारंभ में की गई थी। नाभिकीय ईंधन नाइस भारत सरकार के परमाणु ऊर्जा विभाग की बड़ी औद्योगिक स्थापना है, जो भारत में प्रचलित सभी परमाणु ऊर्जा रिएक्टरों के लिए नाभिकीय ईंधन और रिएक्टर कोर घटकों की आपूर्ति के लिए उत्तरदायी है। आज का हमारा चौथा प्रश्न है, प्रधानमंत्री नवीकरणीय ऊर्जा के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है कौन से सही है। पहला स्टेटमेंट है, इसमें नवीकरणीय स्रोतों द्वारा 20,000 मेगावाट विद्युत उत्पादन का लक्ष्य रखा गया है। Then दूसरा स्टेटमेंट है, इस योजना की एक अनिवार्य शर्त है सभी सौर संयंत्रों में प्रयुक्त सभी पीवी सेल्स और मॉड्यूल भारत में निर्मित होंगे। आपको बताना है इसमें से कौन सा सही है। तो आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों सही है, और option D neither one nor two, मतलब दोनों ही ऑप्शन गलत है। तो इसमें जो आपका सही ऑप्शन है, जो सही है वह है ऑप्शन सी, मतलब जो स्टेटमेंट एक और दो है वो दोनों सही है। तो चलिए इसके बारे में कुछ और जान लेते हैं। तो अगर हम बात करें इस इसकी योजना की, तो केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 20,000 मेगावाट क्षमता वाली 25 सौर ऊर्जा परियोजनाओं को मंजूरी दी है, जिन्हें 2019 तक विकसित किया जाना है। दुनिया में किसी भी हिस्से में इतने बड़े पैमाने पर सौर पार्क विकसित नहीं किया गया। यह प्रयास हम ही, भारत ही पहला कर रहा है। वर्ष 2014-15 में केंद्रीय बजट में राजस्थान, गुजरात, तमिलनाडु और लद्दाख में पहले ही अल्ट्रा मेगा सौर विद्युत परियोजनाएं लगाए जाने का प्रस्ताव किया गया था। सौर पार्कों के से दूर दराज के उन इलाकों में सौर विद्युत विकसित करना संभव होगा जहां जमीन सस्ती है, ताकि वहां पर डेवलपमेंट किया जा सके और डेवलपर्स बहुत तेजी से परियोजनाएं वहां पर स्थापित कर सकेंगे, क्योंकि उन्हें संवैधानिक या किसी अन्य किस्म की मंजूरी की जरूरत नहीं होगी। भारत प्रमुख सौर विद्युत उत्पादन देश बनने की दिशा में अग्रसर है। इसके अलावा प्रधानमंत्री नवीकरणीय ऊर्जा में 25 सौर परियोजनाओं का लक्ष्य भी रखा गया है। इस योजना की एक अनिवार्य शर्त है कि सभी सौर संयंत्रों में प्रयुक्त सभी पीवी सेल्स और मॉड्यूल भारत में ही निर्मित किए जाएंगे। तो इससे make in India and then Bharat में रोजगार के अवसर भी बढ़ेंगे। चलिए दिन आगे बढ़ते हुए आज का पांचवा प्रश्न देख लेते हैं। देश में स्वच्छ ऊर्जा को प्रोत्साहन देने के लिए सरकार द्वारा की गई पहलों के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। तो इसमें पहला स्टेटमेंट है, तमिलनाडु ने पहली बार अपतटीय पवन ऊर्जा उत्पादन की शुरुआत की है। देन दूसरा स्टेटमेंट है, जापान के 30 बिलियन डॉलर का ऋण लिया गया है जापान से।
देना। तीसरा स्टेटमेंट है, लाल श्रेणी के, लाल श्रेणी से हरित श्रेणी में लाने के लिए सौर, पवन तथा हाइड्रो परियोजनाओं का वर्गीकरण किया गया है। आपको बताना है कि इसमें से कौन सा स्टेटमेंट सही है। तो ये आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए है केवल एक, ऑप्शन बी है एक और दो, ऑप्शन सी है एक और तीन और ऑप्शन डी है एक दो तीन, तीनों सही है। तो यहाँ पर जो ऑप्शन सही है वह है ऑप्शन बी, मतलब स्टेटमेंट पहला जो है वो गलत है और बाकी के जो दो स्टेटमेंट है दो और तीन वो सही है। तो चलिए इसके बारे में और देख लेते हैं। तो देश के, देश में स्वच्छ ऊर्जा को प्रोत्साहन देने के लिए सरकार द्वारा निम्नलिखित पहल की गई है। तो गुजरात, गुजरात तट पर पहली अपतटीय पवन ऊर्जा परियोजना के लिए संयुक्त उद्यम कंपनी की स्थापना की गई है। तो पहले स्टेटमेंट बोला गया था तमिलनाडु, जो कि गलत है, ऐसा प्रयास तमिलनाडु में नहीं गुजरात में किया जा रहा है। देन भारतीय नवीकरणीय ऊर्जा विकास एजेंसी लिमिटेड तथा जापान अंतर्राष्ट्रीय सहयोग एजेंसी ने 30 वर्षों के लिए 30 बिलियन ऋण के लिए समझौता किया, इसलिए स्टेटमेंट जो दो है वो सही है। इसके अलावा लाल श्रेणी से हरित श्रेणी में लाने के लिए सौर, पवन और जो स्मॉल हाइड्रो इलेक्ट्रिक परियोजनाएं होती हैं उनमें उनका वर्गीकरण किया जाता है। इसके अलावा जो हम बात करें अगर जे एन एन एस एस के अंतर्गत व्यवहारिकता अंतरकोष के साथ रक्षा प्रतिष्ठानों तथा अर्धसैनिक बलों द्वारा 300 मेगावाट ग्रिड से जुड़ी तथा ऑफ ग्रिड और पीवी विद्युत परियोजनाओं की स्थापना की गई है। इसके लिए राष्ट्रीय स्वच्छ विद्युत कोष से 750 करोड़ रुपए की राशि का प्रावधान किया गया है। इसके अलावा नहरों के किनारे और नहरों के मुहाने पर ग्रिड से जुड़ी और पीवी ऊर्जा संयंत्र के लिए भी योजना बनाई गई है। इसके लिए 975 करोड़ रुपए की अनुमानित लागत और 228 करोड़ की केंद्रीय वित्तीय सहायता से बारहवीं योजना की अवधि में क्रियान्वित किया जाएगा। नियमित बजट 2014-15 में एम एन आर ई के बजट में 65.8% की बढ़ोतरी की गई थी। पवन ऊर्जा परियोजना में तीव्र मुद्रा ह्रास, मुद्रा ह्रास और लाभों की बहाली होगी। वहीं पर अगर बात करें नवी, नवीकरणीय ऊर्जा परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए पर्याप्त धन सुनिश्चित करने के लिए कोयले पर स्वच्छ ऊर्जा अधिभार से पचास रुपए प्रति टन से बढ़ाकर सौ रुपए प्रति टन कर दिया गया है, ताकि कोयले के उत्पादन को, अ, शिफ्ट उस कोयले के उत्पादन को हतोत्साहित किया जाए और नवीकरणीय ऊर्जा की ओर बढ़ा जाए। इसके अलावा छत पर सौर पीवी लगाने के लिए, अ, गृह ऋण, गृह सुधार ऋण चाहने वालों को प्रोत्साहित किया जाएगा और उसके लिए बैंकों को परामर्श दिया गया है। इसके अलावा सौर पंपों के वर्तमान कार्यक्रम पर एक लाख सौर पंपों को सौर ऊर्जाकृत करने के लिए भी प्रयास किए जा रहे हैं। देश में पहली अपतटीय ऊर्जा परियोजना है, जैसा कि पहले ही कहा गया कि गुजरात में लगाया जा रहा है, तो इससे भी इस क्षेत्र को प्रोत्साहन मिलेगा। इसके अलावा फ्रांस के एजेंडी फ्रांस फ्रांस डी डेवलपमेंट से देश के नवीकरणीय ऊर्जा तथा ऊर्जा सक्षम परियोजनाओं के वित्त पोषण के लिए 100 मिलियन यूरो का ऋण भी लिया गया है। तो चलिए आज का छठवां प्रश्न देख लेते हैं। जीवाश्म ईंधन के संभावित विकल्प के रूप में प्रयोग किया जा सकता है। तो इसमें हाइड्रोजन ऊर्जा के संदर्भ में कुछ कथन दिए गए हैं जिसको हम जीवाश्म ईंधन की विकल्प के तौर पर प्रयोग कर सकते हैं। तो आपको बताना है कौन से इसमें से सही है। तो इसमें पहला स्टेटमेंट है, मेटल हाइड्रस के रूप में हाइड्रोजन का भंडारण करने का प्रयास किया जा रहा है। Then दूसरा स्टेटमेंट है, गुजरात में हाइड्रोजन संपीड़ित प्राकृतिक गैस वितरण की स्थापना की गई है। तो आपको विचार करके बताना है कि इसमें से कौन से सही है। तो आपके ऑप्शन है केवल एक, ऑप्शन बी केवल दो, ऑप्शन सी एक और दो दोनों सही है, और option D neither one not two, मतलब दोनों ही ऑप्शन गलत है। तो यहाँ पर जो सही उत्तर है वह सही उत्तर है ऑप्शन ए, मतलब इसमें पहला स्टेटमेंट जो है वो सही है और ये जो दूसरा है वो गलत है, मतलब ये गुजरात में नहीं है। Then कहाँ है, चलिए इसके डिस्क्रिप्शन में देख लेते हैं। तो सरकार द्वारा राष्ट्रीय हाइड्रोजन ऊर्जा कार्यक्रम विकसित कर हाइड्रोजन एनर्जी रोड मैप तैयार किया गया है। मतलब हाइड्रोजन एनर्जी के लिए एक रोड मैप, एक ब्लूप्रिंट बनाया गया है। इसके तहत मेटल हाइड्रस के रूप में हाइड्रोजन का भंडारण करने का प्रयास किया जा रहा है और ऐसा प्रयास जो है वो नई दिल्ली में हाइड्रोजन संपीड़ित प्राकृतिक गैस के वितरण की स्थापना की गई है, तो वह नई दिल्ली में, इसलिए जो ऑप्शन बी था वह गलत था। तो चलिए अब आगे बढ़ते हुए आज का सातवां प्रश्न देख लेते हैं। पवन ऊर्जा उत्पादन के क्रम के संदर्भ में निम्नलिखित राज्यों पर विचार कीजिए। पाँच राज्य दिए गए हैं और आपको इनका क्रम बताना है, अवरोही क्रम। तो इसमें पहला है आंध्र प्रदेश, देन दूसरा गुजरात, तीसरा कर्नाटक, चौथा मध्य प्रदेश, पांचवा राजस्थान। और जो आपके ऑप्शन है वो देख लीजिए। ए में कहा गया जो इनका सीक्वेंस होगा अवरोही क्रम वो एक दो तीन चार और पाँच, देन बी जो है वो दो चार तीन एक पाँच, सी ऑप्शन कहता है चार तीन दो एक पाँच और डी में कहा गया है पाँच चार तीन दो एक। तो इसका जो सही उत्तर है वह है ऑप्शन ए। तो इसमें जो क्रम बोला गया है वही इनका अवरोही क्रम है, एक दो तीन चार पाँच। चलिए इसके बारे में कुछ और देख लेते हैं। तो यहाँ पर इसमें बताया गया है कि किसकी कितनी क्षमता भी है। तो आप देख सकते हैं जैसे कि आंध्र प्रदेश इक्कीस सौ नब्बे मेगावाट, then Gujarat बारह सौ पचहत्तर मेगावाट, कर्नाटका आठ सौ बयासी megawatt, Madhya Pradesh three three fifty seven megawatt और राजस्थान टू एटी एट मेगावाट। तो इसलिए इनका ये जो है वो सीक्वेंस होगा। चलिए then आठवें प्रश्न की ओर बढ़ते हुए देखते हैं। तो इसमें तीन स्टेटमेंट दिया गया है तो वो स्टेटमेंट देख लीजिए, then आपको बताना इसमें से कौन सा सही है। तो पहला स्टेटमेंट है, जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र फ्रेमवर्क सम्मेलन में प्रस्तुत भारत के ऐच्छिक निर्धारित योगदान के अनुरूप भारत प्रौद्योगिकी के संस्थानांतरण की सहायता से 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन पर आधारित ऊर्जा संसाधनों में 40 प्रतिशत सकल विद्युत ऊर्जा क्षमता को प्राप्त कर लेगा। दूसरा स्टेटमेंट है, वर्तमान में देश के प्रति व्यक्ति विद्युत की खपत विश्व की औसत खपत का पांचवा हिस्सा है। तीसरा है स्टेटमेंट, नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने 2016-17 में 4000 मेगावाट के लक्ष्य की तुलना में 5400 मेगावाट से भी अधिक बिजली का उत्पादन करके पवन ऊर्जा क्षमता के लिए एक रिकॉर्ड स्थापित किया है। तो आपको बताना है इसमें से कौन से स्टेटमेंट सही है। आपका ऑप्शन है, ऑप्शन ए केवल एक, ऑप्शन बी दो और तीन स्टेटमेंट सही है, ऑप्शन सी एक और तीन और ऑप्शन डी एक दो तीन तीनों ही स्टेटमेंट सही है। तो यहाँ पे जो ऑप्शन सही है वह है ऑप्शन डी, मतलब ये तीनों स्टेटमेंट में जो कहा गया है वह सही है। तो अगर हम इसकी बात करें तो जैसा कि हमने पहले ही कहा है कि जो तीनों कथन है वो सही है और जलवायु परिवर्तन पर संयुक्त राष्ट्र का जो फ्रेमवर्क है उसमें भारत ने जो अपने ऐच्छिक निर्धारित योगदान प्रस्तुत किया था उसमें लक्ष्य रखा गया था कि 2030 तक गैर जीवाश्म ईंधन पर आधारित ऊर्जा संसाधनों से 40 प्रतिशत सकल विद्युत ऊर्जा क्षमता को वो भारत प्राप्त कर लेगा। नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र में मेगा योजनाएँ भी लागू की गई हैं और दूर दराज के ऐसे ग्रामीण क्षेत्र जहाँ पर ग्रिड की आपूर्ति उपलब्ध नहीं है तो ऐसे क्षेत्रों में विद्युत की आपूर्ति सुनिश्चित करने के लिए भी यह पहल किए जा रहे हैं। इसके अलावा वर्तमान में देश के प्रति विद्युत की खपत विश्व की औसतन खपत का पांचवा हिस्सा है, जैसा कि स्टेटमेंट में कहा गया था। नवीकरणीय ऊर्जा के क्षेत्र पर जोर देने के पीछे का तर्क यह भी है कि इससे अधिकारियों का कहना है कि देश की मौजूदा खपत लगभग 1150 बीयू है और इसे 2022 तक 1570 बीयू तक पहुंचाया जाना चाहिए। 420 बीयू की अतिरिक्त क्षमता में, में से 175 गीगावाट नवीकरणीय ऊर्जा के महत्वाकांक्षी लक्ष्य के साथ जो सौर ऊर्जा के 140 बीयू और पवन ऊर्जा के 60 बीयू की प्राप्ति होगी। इस प्रकार 220 बीयू की परंपरागत विद्युत योजना की जरूरत पड़ेगी। इसके अलावा नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय ने 2016-17 में 4000 मेगावाट के लक्ष्य की तुलना में 5400 मेगावाट से अधिक बिजली का उत्पादन करके पवन ऊर्जा की क्षमता में एक रिकॉर्ड की स्थापना की है, जैसा कि स्टेटमेंट तीन में कहा गया था। इस वर्ष की उपलब्धियों में पिछले वर्ष में अर्जित 3423 मेगावाट की उच्च क्षमता वृद्धि को भी पीछे छोड़ दिया है। जो हमने पिछले वर्ष अर्जित किया था उससे भी इस वर्ष का ज्यादा है। Then आज का हमारा नौवां प्रश्न है, दो स्टेटमेंट है, आपको बताना है कौन से सही है। पहला स्टेटमेंट है, नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का पैंसठ प्रतिशत हिस्सा पवन ऊर्जा से आता है।
Then दूसरा स्टेटमेंट है, पवन चक्की विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदल देती है। आपको बताना है कि इसमें से कौन से सही है और कौन से गलत है। तो आपके ऑप्शन है, ए है केवल एक, ऑप्शन बी है केवल दो, ऑप्शन सी है एक और दो, और ऑप्शन डी है नाइदर वन नाइदर टू। तो इसमें जो सही ऑप्शन है वह है ऑप्शन ए, मतलब पहला स्टेटमेंट तो सही है कि पैंसठ प्रतिशत इसका हिस्सा पवन पवन ऊर्जा का है, then option जो बी है वह गलत है, यह विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में नहीं बदलती है। चलिए इसके बारे में कुछ और देख लेते हैं। तो नवीकरणीय ऊर्जा स्रोतों का पैंसठ प्रतिशत हिस्सा पवन ऊर्जा से आता है, मतलब नवीकरणीय ऊर्जा में एक मेजर चंक पवन ऊर्जा का है, विंड एनर्जी का है। इसमें बायोमास का जो है, बायोमास एनर्जी है, उसका चौदह प्रतिशत हिस्सा है। जो छोटी जल विद्युत परियोजनाएं होती है उसका हिस्सा तेरह प्रतिशत है और सौर ऊर्जा का सबसे कम पाँच प्रतिशत है। इसके अलावा अन्य स्रोतों का जो है उसका योगदान तीन प्रतिशत होता है। इसमें थर्मल एनर्जी और बाकी सब भी आते हैं, इसलिए पहला स्टेटमेंट सही है। और जहां तक बात है पवन ऊर्जा की, तो यह पवन ऊर्जा यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करती है, ना कि इलेक्ट्रिकल को मैकेनिकल में। इसलिए पहला वाला जो ऑप्शन था वो सही है और दूसरा वाला ऑप्शन गलत है, इसलिए ऑप्शन जो ए है वो सही होगा। Then आज का हमारा आखिरी प्रश्न है, पवन ऊर्जा उत्पादन क्रम में संदर्भ में विश्व के विभिन्न देशों पर विचार कीजिए। पांच देश हैं, आपको इनका अवरोही क्रम बताना है। पहला है संयुक्त राज्य अमेरिका यूएसए, then चीन, तीसरा जर्मनी, चौथा कनाडा एंड पांचवा स्पेन। आपके ऑप्शन है, ऑप्शन ए एक दो तीन चार पाँच, ऑप्शन बी दो एक तीन पाँच चार, ऑप्शन सी चार तीन दो एक पाँच और ऑप्शन डी पाँच चार तीन दो एक। आपको इनका देशों का अवरोही क्रम बताना है कि क्या है पवन ऊर्जा उत्पादन के क्रम में, क्षमता नहीं उत्पादन के क्रम में। तो यहाँ जो सही ऑप्शन है वह है ऑप्शन बी, मतलब पहले पहला रैंक जो है वो चीन का है, then America का सेकंड है और फिर जर्मनी का जो है वो थर्ड, स्पेन फिफ्थ और then last में कनाडा। तो चलिए इसके बारे में कुछ और देख लेते हैं और इनके कितने हैं मेगावाट क्षमता वो भी देख लेते हैं उत्पादन। तो विश्व में पवन ऊर्जा उत्पादन ये आंकड़े जो है वो 2015 के हैं। तो इसमें चीन का है एक लाख पैंतालीस हज़ार तीन सौ बासठ मेगावाट, देन यूएसए का है पैंसठ हज़ार चार सौ इकहत्तर मेगावाट, देन जर्मनी का है चौवालीस हज़ार नौ सौ सैंतालीस मेगावाट, स्पेन का है तेईस हज़ार पच्चीस मेगावाट और कनाडा का है ग्यारह हज़ार दो सौ पाँच मेगावाट। तो यह था हमारा आज का डिस्कशन। अगर किसी भी पल यह वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए ताकि उन्हें भी इसका बेनिफिट मिल सके और चैनल को सब्सक्राइब करिए।